नमस्कार दोस्तों, मैं रवि गोयल स्वागत करता हूं आप सभी का udaan ias academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा, हमारे द्वारा हमारे यूट्यूब चैनल पर एक MCQS Series चलाई जा रही है जो कि CGPSC और cgvyapam की सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। उसी सीरीज में आज मैं आपके सामने उपस्थित हुआ हूं रीजनिंग के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर। चलिए आगे बढ़ने से पहले कुछ जानकारियां। हमारे द्वारा CGPSC प्री 2023 के लिए एक स्पेशल बैच आरंभ किया जा रहा है। तो CGPSC प्री 2023 जो कि फरवरी 2024 में होने के पूरे आसार लग रहे हैं, तो CGPSC प्री 2023 को लेकर एक स्पेशल बैच हमारे यहाँ आरंभ किया जा रहा है। ये बैच 3 नवंबर से आरंभ होगा। समय है सुबह साढ़े सात बजे से साढ़े दस बजे तक। स्पेशल बैच क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि इसमें सिलेक्टेड विषय जो है वो पूरे कराए जाएंगे, जिसमें गणित, रीजनिंग, छत्तीसगढ़, संविधान, इतिहास और करंट अफेयर, इन विषयों को पूरा कराया जाएगा। अगर मैं बात करूं CGPSC प्रारंभिक परीक्षा की, तो इसमें दो पेपर होते हैं। पहला जो पेपर होगा वो जीएस का होगा, जनरल स्टडीज मतलब सामान्य अध्ययन, जिसमें कुल 100 प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसमें से छत्तीसगढ़ के 50 प्रश्न बनते हैं। तो छत्तीसगढ़ वाला सेक्शन हम पूरा कराएंगे आपको, ऋषि सर छत्तीसगढ़ पढ़ाएंगे। इसके बाद बात करूं भारत के संविधान की, तो भारत के संविधान से लगभग हर साल 8 से 10 प्रश्न औसतन बनते हैं। तो भारत का संविधान पूरा कराया जाएगा, जिसको चेतन सर पढ़ाएंगे। भारत का इतिहास, भारत के इतिहास से भी 8 से 10 प्रश्न औसतन हर साल पूछे गए हैं, तो भारत का इतिहास भी हम कंप्लीट कराएंगे, जो प्रदीप सर पढ़ाएंगे। और करंट अफेयर वाले सेक्शन को भी हम पूरा कराएंगे, सुधीर सर करंट अफेयर वाला सेक्शन लेंगे। तो पेपर 1 की अगर मैं बात करूं तो पेपर 1 का लगभग 80% कवरेज हो जाएगा, 80% कवरेज। अगर मैं करंट अफेयर की बात करूं तो छत्तीसगढ़ का जो 50 प्रश्न है, इसमें छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर भी आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा जो नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर है, वहां से भी प्रश्न बनते हैं, तो नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर वाला सेक्शन भी हम कंप्लीट कराएंगे। अगर आप पिछले साल का पेपर देखेंगे, मतलब CGPSC प्री 2022, तो करंट अफेयर के लगभग 20 से 21 प्रश्न पूछे गए थे, जिसमें से आधे प्रश्न छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर के थे और आधे प्रश्न नेशनल मतलब राष्ट्रीय और इंटरनेशनल मतलब अंतरराष्ट्रीय लेवल के थे। तो हम पूरे करंट अफेयर को भी कवर करेंगे। तो देख सकते हैं पेपर 1 का मतलब 80% कवरेज आपका पूरा हो जाएगा, 80% कवरेज, लगभग 80 प्रश्नों की तैयारी हो जाएगी। 50 प्रश्न छत्तीसगढ़, जिसमें छत्तीसगढ़ का करंट अफेयर भी इंक्लूड है, 10 प्रश्न लगभग संविधान, 10 प्रश्न लगभग इतिहास और 10 प्रश्न आपका राष्ट्रीय और अंतरराष्ट्रीय करंट अफेयर का। तो ये 80 प्रश्नों का लगभग आपका कवरेज हो जाएगा पेपर 1 का। बात करूं पेपर 2 की, तो पेपर 2 होता है सीसेट का, जिसमें मैथ्स और रीजनिंग, जिसमें मैथ्स और रीजनिंग का लगभग 65 से 70 प्रश्न आता है। तो मैथ्स और रीजनिंग आपको पूरा कंप्लीट कराया जाएगा। मैथ्स और रीजनिंग वाला सेक्शन मैं लूंगा।
तो पेपर वन का 80 परसेंट कवरेज और पेपर टू का पैंसठ से 70 परसेंट कवरेज हो जाएगा। इसीलिए इसको मैं स्पेशल बैच भी बोल रहा हूँ। तो तीन नवंबर से आरंभ हो रहा है, समय है सुबह साढ़े सात बजे से साढ़े दस बजे तक। कक्षाएँ ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही मोड पर चलेंगी। ऑनलाइन अगर आपको हमसे जुड़ना है तो इनमें से किसी भी नंबर पे व्हाट्सएप कर दीजिए, आपको लिंक दे दी जाएगी। नंबर देख सकते हैं nine six one double seven zero two eight six one और सिक्स टू। किसी भी नंबर पे व्हाट्सएप करिए, आपको लिंक दे दी जाएगी। ऑफलाइन अगर आपको इस बैच से जुड़ना है तो आपको हमारे हेड ऑफिस में विजिट करना होगा। ऑफलाइन क्लासेस हमारे हेड ऑफिस से संचालित होंगी। एड्रेस नीचे लिखा हुआ है। और अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ CGPSC प्री 2023 के लिए टेस्ट सीरीज की, तो टेस्ट सीरीज 22 अक्टूबर से आरंभ हो चुकी है, जो कि 31 जनवरी 2024 तक चलेगी। तो CGPSC प्री 2023 के लिए नया बैच भी हम आरंभ कर रहे हैं और टेस्ट सीरीज तो आरंभ हो चुकी है 22 अक्टूबर से, जो कि 31 जनवरी 2024 तक चलेगी, जिसमें कुल 25 टेस्ट रखे गए हैं, जिसमें जीएस के 15 टेस्ट हैं और सीसेट के 10 टेस्ट हैं। हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में टेस्ट सीरीज उपलब्ध है। ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही माध्यम में टेस्ट होंगे। आप किसी भी मोड पर टेस्ट से जुड़ सकते हैं। ऑनलाइन अगर आपको टेस्ट सीरीज से जुड़ना है तो आपको गूगल प्ले स्टोर से हमारा जो ऐप है वो डाउनलोड करना होगा, या क्यूआर कोड स्कैन करके भी आप हमारे डाउनलोड, हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे सारे ब्रांचेस में, हमारे छत्तीसगढ़ में जितनी भी ब्रांचेस हैं, हमारे सारे ब्रांचेस में ऑफलाइन टेस्ट चल रहे हैं। आप किसी भी ब्रांच में जाके ऑफलाइन टेस्ट दे सकते हैं। इसके अलावा हमने बिलासपुर और कवर्धा में भी ऑफलाइन टेस्ट की सुविधा दी है। और अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। फीस में 20% की छूट भी है। बारह सौ पचास रुपए हमने फीस रखी है। 20% छूट देने पर फीस आपको एक हजार रुपए पड़ेगी। तो जुड़ सकते हैं हमसे, हमारे बैच से, हमारी टेस्ट सीरीज से, और अपनी तैयारी को एक सही दिशा आप दे सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो पहला प्रश्न है, देख सकते हैं, एक निश्चित कूट भाषा में फॉरेंसिक को लिखा है कुछ कोड के रूप में, और एक और वर्ड दिया है और पूछ रहा है कैरेमल को कैसे कोडित किया जाएगा। तो ये कोडिंग डिकोडिंग का चैप्टर है, सांकेतिक भाषा का जो चैप्टर है उसी का प्रश्न है। तो सांकेतिक भाषा के अगर चैप्टर में देखा जाए तो सबसे पहला जो आवश्यकता है वो आवश्यकता क्या है, आपको जो अंग्रेजी वर्णमाला है, ये जो मैं लिख रहा हूं अंग्रेजी वर्णमाला, इसके पूरे प्लेस वैल्यू आपको पता होने चाहिए। तो अंग्रेजी वर्णमाला अगर मैं लिखता हूं, देख सकते हैं ये पूरी अंग्रेजी वर्णमाला, जैसे मैं लिख रहा हूं उस क्रम में अगर आप याद रखेंगे तो बहुत फायदा मिलेगा आपको। A B C D E F G H I J K L M, M के नीचे मैं एन को लिख रहा हूं, ऐसे ही लिखेंगे। O P Q R S T U V W X Y Z. तो देख सकते हैं ए बी सी डी ऐसे करते हुए जेड तक लिखा हूं। ए से एम तक एक लाइन में लिखिए और एम के नीचे एन स्टार्ट करिए और यहां तक जेड आ जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कुल कितने लेटर होते हैं, 26। तो ए का जो प्लेस वैल्यू है क्या है, एक, बी का दो, सी का तीन, डी का चार, ई का पांच, एफ का छह, जी का सात, एच का आठ, आई का नौ, जे का दस, के का ग्यारह, एल का बारह, एम का तेरह, एन का चौदह, ओ का पंद्रह, पी का सोलह, क्यू का सत्रह, आर का अठारह, एस का उन्नीस, टी का बीस, यू का इक्कीस, वी का बाईस, डब्ल्यू का तेईस, एक्स का चौबीस, वाई का पच्चीस और जेड का छब्बीस। ऐसा लिखने के पीछे का कारण है, वो कारण क्या है उस कारण को समझेंगे। वो कारण ये है कि प्लेस वैल्यू की बात करूं तो ए का प्लेस क्या है एक, बी का प्लेस क्या है दो, सी का प्लेस क्या है तीन। प्लेस वैल्यू आपको याद रखनी है पहले तो, और अपोजिट वैल्यू भी आपको याद रखनी है। अपोजिट वैल्यू की बात अगर मैं करूं तो पीछे साइड से अगर मैं काउंट करूंगा तो ए का वैल्यू कौन सा आएगा, 26 नंबर पे आएगा। पीछे साइड से अगर मैं काउंट करने बैठूंगा, जैसे अगर मैं ए बी सी डी ऐसा लिखता हूं, ये देखिए जैसा बचपन से पढ़ते आए हैं, तो ए का प्लेस कौन से नंबर पे आएगा, पहले नंबर पे। अगर मैं पीछे साइड से काउंट करता हूं इस साइड से, तो ए का प्लेस कौन से नंबर पे आएगा, 26 नंबर पे। तो आपको दोनों ही चीजें याद करनी होती है। प्लेस वैल्यू ए का क्या है एक, और अपोजिट वैल्यू ए का क्या है 26, या जेड का प्लेस वैल्यू क्या है 26 और अपोजिट वैल्यू क्या है एक, बी का प्लेस वैल्यू क्या है दो और अपोजिट वैल्यू क्या है 25, या वाई का प्लेस वैल्यू क्या है 25 और अपोजिट वैल्यू क्या है दो। दोनों ही आपको याद करना होगा, एकदम दिमाग में बैठा होना चाहिए तभी क्वेश्चंस कर पाएंगे आप। अगर दिमाग में नहीं बैठा होगा तो क्वेश्चंस भी नहीं बनेंगे इसके, ध्यान रखिएगा, एकदम फिक्स दिमाग में बैठा होना चाहिए। अब आप ऐसे ध्यान रखो, एक और आसान तरीका, टोटल 27 होना चाहिए। टोटल कितना होना चाहिए, 27। प्लेस वैल्यू, किसी भी लेटर का प्लेस वैल्यू और उसका अपोजिट वैल्यू, दोनों का टोटल 27 होना चाहिए। तो प्लेस वैल्यू और उसका अपोजिट वैल्यू, तो प्लेस वैल्यू और अपोजिट वैल्यू का टोटल 27 होना चाहिए। जैसे ए का प्लेस वैल्यू क्या होता है एक, तो अपोजिट क्या होगा 26।
समझ आ रहा है? अपोजिट बोलने का मतलब जेड को एक बोलूँगा, वाई को दो बोलूँगा, तो ए का कौन सा क्रम आएगा, उसको बोलते हैं अपोजिट वैल्यू। तो प्लेस वैल्यू किसी भी अक्षर का प्लेस वैल्यू और अपोजिट वैल्यू दोनों का टोटल हमेशा क्या होता है? 27। तो आप अब किसी का भी प्लेस वैल्यू याद रखो तो अपोजिट तो अपने आप याद हो जाएगा। जैसे मैं बोला एम, एम का प्लेस वैल्यू क्या होता है? तेरह, तो अपोजिट क्या होगा? चौदह। जैसे मैं बोला आर, आर का प्लेस वैल्यू क्या होता है? अठारह, तो अपोजिट क्या हो जाएगा? नौ। जैसे मैं बोला मान लीजिए डब्ल्यू, डब्ल्यू का प्लेस वैल्यू तेईस, तो अपोजिट क्या होगा? चार। तो हर अक्षर का प्लेस वैल्यू और अपोजिट वैल्यू आपको याद रखना ही है, एकदम याद रखना है, क्योंकि प्रश्न अच्छे लेवल के पीएससी के स्तर के तभी बनेंगे जब आप ये प्लेस वैल्यू याद रखेंगे। तो किसी भी अक्षर का प्लेस वैल्यू और अपोजिट वैल्यू का टोटल क्या होता है? 27 होता है। अब आप बोलेंगे सर 27 क्यों होता है बताओ तो, 27 क्यों होता है? टोटल अक्षर तो 26 होते हैं, तो 27 कैसे आ रहा है? इसके पीछे का लॉजिक बताओ। तो देखो बहुत आसान लॉजिक है। जैसे मान लो यहाँ पे एम है, मान लो यहाँ पे एम है, एम को इधर से काउंट करने बैठा तो कौन से नंबर पे आया? तेरह। इधर से काउंट करने बैठा तो कौन से नंबर पे आया? चौदह। अब दोनों को जोड़ने पर 27 ही आना चाहिए, क्यों? क्योंकि इस तेरह में भी एम शामिल है और इस चौदह में भी एम शामिल है। भाई तेरह में भी एम शामिल है ना, क्योंकि एम तेरहवें नंबर पे आ रहा है, सीधे सीधे काउंट कर रहा हूं तो पीछे से काउंट कर रहा हूं तो एम चौदहवें नंबर पे आ रहा है, मतलब इन तेरह, इन तेरह अक्षरों में भी एम है और इन चौदह अक्षरों में भी एम है, इसीलिए तो टोटल करने पर क्या आ रहा है? सत्ताईस आ रहा है, क्योंकि एम दो बार काउंट हो गया है, तेरह में भी एम है और चौदह में भी एम है, तभी तो टोटल करने पर क्या हो रहा है? सत्ताईस हो रहा है। तो किसी भी अक्षर का प्लेस वैल्यू और विपरीत वैल्यू, अपोजिट वैल्यू का टोटल हमेशा सत्ताईस होना चाहिए, हमेशा। तो आपको एकदम रटा होना चाहिए। आई का जैसे मैं बोला प्लेस वैल्यू तो आप बोलेंगे नौ, अपोजिट वैल्यू अट्ठारह, तभी तो अट्ठारह और नौ का टोटल क्या होगा? सत्ताईस। मैं बोला एफ का प्लेस वैल्यू छह, अपोजिट क्या होगा? तो आपको पता होना चाहिए किस, किसी भी अक्षर का प्लेस वैल्यू और अपोजिट वैल्यू एकदम रटा होना चाहिए, देखने की आवश्यकता ना पड़े, तब जाके इस लेवल के प्रश्न आप कर पाएंगे। सिखाऊंगा कैसे करना है इस लेवल के प्रश्नों को। ऐसे ही प्रश्न अभी पीएससी में पूछे जा रहे हैं और ऐसे प्रश्नों को डील कर लिए तो व्यापम के प्रश्न तो हलवा लगेंगे आपको एकदम। तो पहली बात आपने क्या समझी देख लो, आपको सबसे पहले अंग्रेजी वर्णमाला एकदम कंठस्थ पता होना चाहिए, जो कि सभी को पता होगी। ये अंग्रेजी वर्णमाला सभी को कंठस्थ होगी ही, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। प्लेस वैल्यू का मतलब क्या हुआ? ए का प्लेस कौन सा है, और हमेशा अगर मैं बात करूं प्लेस की तो बाएं से दाएं ही काउंट करते हैं। जैसे मान लीजिए मैं अपना नाम लिखा हूं तो मेरे नाम का पहला अक्षर क्या है? आर। दूसरा अक्षर क्या है? ए। तीसरा अक्षर क्या है? वी। और चौथा अक्षर क्या है? आई।
तो हमेशा जो प्लेस बताते हैं वो बाएँ से दाएँ ही बताते हैं। तो आप अंग्रेजी वर्णमाला लिखते हैं तो ऐसे ही तो लिखते हैं बचपन से, ये देखो A B C D E F, ऐसे करते करते जेड आता है। तो प्लेस, पहले प्लेस पे कौन है? ए, दूसरे प्लेस पे कौन है? बी, तीसरे प्लेस पे कौन है? सी, चौथे प्लेस पे कौन है? डी, ऐसे ही छब्बीसवें प्लेस पे कौन है? जेड। तो ए का प्लेस वैल्यू एक, बी का दो, सी का तीन, डी का चार, जेड का छब्बीस। अपोजिट वैल्यू का मतलब क्या हुआ? मैं इधर से काउंट करना स्टार्ट कर रहा हूं, उसको अपोजिट बोल रहा हूं, तो इस बार जेड हो जाएगा पहला, ऐसे करते करते ए क्या हो जाएगा? छब्बीसवां। तो आपने क्या समझा? तो आपने ये समझा कि भाई पहला जो था वो हो गया छब्बीसवां, दूसरा जो था वो हो गया पच्चीसवां, तीसरा जो था वो हो गया चौबीसवां। इसका मतलब किसी भी अक्षर का प्लेस वैल्यू और विपरीत वैल्यू का टोटल क्या होगा? 27 हो जाएगा। तो प्लेस वैल्यू याद रखिए, विपरीत तो अपने आप याद हो जाएगा। एन का प्लेस वैल्यू क्या है? चौदह, तो विपरीत क्या होगा? तेरह। पी का प्लेस वैल्यू क्या है? सोलह, तो विपरीत क्या होगा? ग्यारह। वाई का प्लेस वैल्यू क्या है? पच्चीस, तो विपरीत क्या होगा? दो। डब्ल्यू का प्लेस वैल्यू तेईस, तो विपरीत क्या होगा? चार। एकदम कंठस्थ याद होना चाहिए। तो ये आपका काम है याद करना। दूसरी बात क्या याद रखनी है? स्वर और व्यंजन को, क्योंकि स्वरों में अलग कंसेप्ट लग जाता है। तो स्वर क्या होते हैं? ए ई आई ओ यू, ये पाँच स्वर होते हैं। ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि स्वरों में अलग कंसेप्ट लगेगा और व्यंजन में अलग कंसेप्ट लग जाता है। होगा क्या, कभी-कभी कोड करते समय स्वर का कोड अलग पैटर्न में चलेगा और व्यंजन का कोड अलग पैटर्न में चलेगा। तो आपको कम से कम स्वर पता होने चाहिए कि भाई कभी-कभी लगेगा कि सर ए और ई में ऐसी क्या खास बात है कि ए और ई का कोड ऐसा किया है, बाकी सबका कोड अलग कर दिया है। तो ए और ई में क्या खास बात है जो कि बाकी से इसको अलग कर रहे हैं? तो ए और ई कभी-कभी दिखेगा स्वर है, तो स्वर का कोड अलग और व्यंजन का कोड अलग, ये पैटर्न चलता है। इसके अलावा एक और खास बात क्या ध्यान रखना, एक और खास बात ये भी है, ये देखो ए से लेके आई तक ये सिंगल डिजिट वाले अक्षर हैं। सिंगल डिजिट बोलने का मतलब ए का एक, बी का दो, सी का तीन, डी का चार, ई का पांच, एफ का छह, जी का सात, एच का आठ, आई का नौ। इसको सिंगल डिजिट वाले अक्षर बोल रहा हूं मैं, सिंगल डिजिट वाले अक्षर। कभी-कभी इनमें अलग Coding चलती है, डबल डिजिट वाले अक्षर में अलग Coding चलती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। तो जिसमें पहले मैं क्या बोला कि किसी भी अक्षर का प्लेस वैल्यू और विपरीत वैल्यू ध्यान रखो आप। दूसरी बात मैं क्या बोला कि भाई स्वर को कम से कम ध्यान रखो कि ये ए ई आई ओ यू बाकियों से अलग कैसे है, तो ये स्वर है। तीसरी बात मैं क्या बोला कि इसको याद रखो कि ए से आई तक सिंगल डिजिट वाले, ए से आई जो है ये सिंगल डिजिट वाले अक्षर है। इसके अलावा एक और खास बात जो है वो बीजांक होती है, बीजांक।
बीजांक क्या होती है? तो जैसे मैं बोला कोई नंबर है 25, 25 का बीजांक क्या हो जाएगा? तो दोनों को जोड़ के बोल दीजिए सात। 25 का बीजांक क्या हो जाएगा? सात। जैसे मैं बोला 14 का बीजांक क्या हो जाएगा? 14 का बीजांक हो जाएगा पांच। मैं बोला 18 का बीजांक क्या हो जाएगा? तो आप बोलेंगे नौ। तो बीजांक क्या होता है? संख्या के अंकों को जोड़ दीजिए, वो योग सिंगल डिजिट में मिलना चाहिए, सिंगल डिजिट में। ये सब चीजें दिमाग में अगर चलेंगी तो बहुत आसान हो जाएगा इस चैप्टर में काम करना, बहुत आसान और बहुत इंपॉर्टेंट है। आप CGPSC का, cgvyapam का एग्जाम उठा लो, दो तीन प्रश्न आपको यहां से मिलने तय हैं, दो तीन प्रश्न, दो तीन प्रश्न मिलने तय है एकदम। तो आपको ध्यान रखना है भाई, प्लेस वैल्यू क्या है, विपरीत वैल्यू क्या है, स्वर क्या है, इसके अलावा सिंगल डिजिट वाले अक्षर क्या है, इसके अलावा बीजांक किसको बोलते हैं। जैसे मैं एन का बोला प्लेस वैल्यू तो आप बोलेंगे चौदह, चौदह का बीजांक क्या होता है? पांच। एन का विपरीत वैल्यू तो आप बोलेंगे तेरह, तेरह का बीजांक क्या होता है? चार। ये देखो ऐसे दिमाग चलेगा आपका। मैं बोला जेड का प्लेस वैल्यू तो आप बोलेंगे छब्बीस, छब्बीस का बीजांक क्या होता है? आठ। समझ पा रहे हैं? तो बीजांक को भी ध्यान रखेंगे, सारा कुछ जो मैंने बताया है आपके दिमाग में चलना चाहिए, खासकर प्लेस वैल्यू और विपरीत वैल्यू। अब देखो कैसे प्रश्न को बनाना है, देखना कितना आसानी से प्रश्न को बनाएंगे, केवल जो मैं बोला हूं याद होना चाहिए वो। अब देखो दो आपको दिया हुआ है वर्ड, एक ये वर्ड दिया है और एक ये वाला वर्ड दिया है, दोनों में सेम कोड होना चाहिए, तब उस कोड को आप ये वाले में लगाओगे। जो कोड इसमें लग रहा हो, जिससे फॉरेंसिक का ये कोड आ गया हो, वही कोड ये वाले वर्ड में लगेगा, तब उस कोड को आप मान्यता दोगे और कैरेमल में लगा दोगे। ऐसा नहीं कि इसमें अलग कोड लग रहा है, इसमें अलग कोड लग रहा है, दोनों में सेम Coding आपको खोजनी है, सेम Coding, एक सेम पैटर्न जो ये वाले में भी लग रहा हो और ये वाले में भी लग रहा हो। चलो ध्यान से समझो। अब बनाते समय छोटे वाले को ही लेकर बनाएंगे जिससे थोड़ा सा काम आसान रहे। अब देख सकते हैं ये कोड लिखा हुआ है इसका, ये कोड लिखा हुआ है। चलिए अब ध्यान से समझिए किस प्रकार से बनेगा ये। डी ओ आर एम, इसका कोड क्या लिखा है? Four one two one eight one three, four one two one eight one three. अब आपको ऐसा नहीं करना है कि सर डी को चार दे दिया, ओ को एक दे दिया, आर को दो दे दिया, एम को एक दे दिया, तो फिर ये बच जाएगा यार। ऐसे बांटना नहीं है शुरू में ही, ये गलती करते हैं बच्चे। दूसरा काम ये नहीं करना है कि डी को दो ठो दे दिया, ओ को दो ठो दे दिया, आर को दो ठो दे दिया, एम को एक ठो दे दिया, ऐसा भी नहीं करना है। शुरू में ही ऐसे इक्वल इक्वल बांटना मत।
समझ आ रहा है? शुरू में ही ऐसा मत करना भाई कि आप ऐसे इक्वल इक्वल बांटने बैठ गए। इधर चार अक्षर हैं, इधर अंक कितने हैं देख पा रहे हैं, इधर अंक सात ठो हैं, इधर चार अक्षर और इधर सात ठो अंक हैं, कैसे इक्वल इक्वल बांटोगे? तो पॉसिबल ही नहीं है वो। तो ऐसा काम बिल्कुल भी मत करना भाई। पहली बात तो क्या करना उस बात को समझो। अब करना क्या है, जैसे ही डी को देखे, जैसे ही डी को देखे याद आना चाहिए क्या, तो डी को देख के याद आना चाहिए सबसे पहले तो इसका प्लेस वैल्यू। तो इसका प्लेस वैल्यू क्या होता है, चार है क्या इधर पे, ये है, तो इत्तेफाक से नहीं है भाई, ये प्लेस वैल्यू डी का चार है, दे दो डी को। उसके बाद आगे बढ़ो, ओ को देखे तो ओ को देख के याद क्या आना चाहिए, ओ को देख के याद आना चाहिए इसका प्लेस वैल्यू पंद्रह, पंद्रह है क्या, नहीं है, पंद्रह नहीं है तो दूसरा इसका याद आना चाहिए अपोजिट वैल्यू, अपोजिट कितना है बारह, बारह है क्या, बारह है, तो ये दे दो ओ को, क्या है ये अपोजिट, तो ओ लिख दिया मैं। प्लेस वैल्यू देखा, अगर मिला तो ठीक, नहीं दिखा तो अपोजिट वैल्यू देखा, मिला तो ठीक, नहीं मिला तो कुछ और ही सोचेंगे, लेकिन यहां पे काम चल गया है। आर को देखा तो आर को देख के इसका प्लेस वैल्यू याद आना चाहिए, प्लेस वैल्यू कितना अट्ठारह, अट्ठारह है क्या, बिल्कुल है, तो ये दे दिया मैं किसको, आर को, प्लेस वैल्यू है तो पी लिख दिया। एम को देखा तो मेरे को याद आना चाहिए पहले तो प्लेस वैल्यू, प्लेस वैल्यू है का एम का है, तो ये हो गया प्लेस वैल्यू। तो आपको क्या समझ में आया कि सर डी का प्लेस वैल्यू, ओ का अपोजिट वैल्यू, आर का प्लेस वैल्यू और एम का प्लेस वैल्यू। अब ओ में ऐसी क्या खास बात है भाई, ओ में ऐसी क्या खास बात है कि इसका अपोजिट लिखा है, बाकी सबका प्लेस लिखा है। डी का प्लेस वैल्यू, आर का प्लेस वैल्यू, एम का प्लेस वैल्यू। तो ओ में ऐसी क्या खास बात है, तो ओ में खास बात क्या होगी, तो ओ में खास बात मेरे को क्या समझ में आ रही है कि ओ क्या है, स्वर। तो यहां से तो मेरे को यह पैटर्न समझ में आ रहा है कि जो व्यंजन है उनका प्लेस वैल्यू लिखा है और जो स्वर है उनका अपोजिट लिखा है। ऐसे अप्रोच बनाना है, सोचो अप्रोच है ये, आपको कुछ और ही अप्रोच समझ में आती है, लेकिन एक्चुअल अप्रोच ये है। आपको क्या लगता है कि बराबर बराबर बांट दो यार, बराबर बराबर कैसे बांटोगे, इधर चार ठो अक्षर इधर सात ठो अंक, कैसे बराबर बराबर बांटोगे? अप्रोच वो है ही नहीं। अप्रोच ये है कि जैसे ही आपने डी को देखा तो डी को देख के याद आना चाहिए आपको चार का प्लेस वैल्यू है तो ठीक है, नहीं है तो याद आना चाहिए तेईस का अपोजिट वैल्यू। चार था तो मैंने डी को चार दिया, यहां लिख दिया चार डी का है प्लेस वैल्यू। ओ को देखा तो मेरे को याद आना चाहिए पंद्रह का, पंद्रह है क्या, नहीं है तो याद आना चाहिए बारह का, बारह है तो मैंने दे दिया ओ को बारह। इत्तेफाक से नहीं है भाई, ओ का बारह दे दिया मैंने, अपोजिट लिख दिया। आर को देखा तो मेरे को याद आना चाहिए अट्ठारह, प्लेस वैल्यू है क्या, है, लिख दिया। एम को देखा तो मेरे को याद आना चाहिए तेरह का, प्लेस वैल्यू है क्या, है, लिख दिया।
तो मैंने ये समझा यहाँ से कि ओ का अपोजिट बाकी सबका प्लेस लिखा है। इसका मतलब ओ में ऐसी क्या खास बात है, तो ओ में खास बात क्या है? तो ओ में खास बात यह है कि ओ जो है ये स्वर है, तो स्वर का अपोजिट बाकी सबका प्लेस। चेक करते हैं, अगर फॉरेंसिक में लग गया तो मेरा काम खत्म। इसमें स्वर क्या क्या है? ओ है, ई है और क्या है? आई है। चलो फटाफट चेक करते हैं। एफ, एफ क्या है? व्यंजन, इसका प्लेस वैल्यू होना चाहिए छह, बिल्कुल है। ओ क्या है? स्वर, इसका अपोजिट होना चाहिए स्वर, ओ का अपोजिट बारह, बिल्कुल है। आर क्या है? व्यंजन, इसका प्लेस वैल्यू होना चाहिए अठारह, बिल्कुल है। ई क्या है? स्वर, इसका अपोजिट होना चाहिए, तो ई का अपोजिट पांच का अपोजिट बाईस, बिल्कुल है। आगे बढ़िए, एन व्यंजन, इसका प्लेस होना चाहिए चौदह, बिल्कुल है। एस व्यंजन, इसका प्लेस होना चाहिए उन्नीस, बिल्कुल है। आई क्या है? स्वर, नौ होता है, नौ का अपोजिट अठारह, बिल्कुल है। सी क्या है? व्यंजन, इसका प्लेस बिल्कुल है। काम खत्म। मतलब मेरे को मिला कि स्वर का क्या लिखा है? अपोजिट, स्वर का क्या लिखा है? अपोजिट, और व्यंजन का क्या लिखा है? प्लेस। ये पैटर्न लग रहा है, सोचो ऐसे प्रश्न पूछता है आजकल पीएससी, ऐसे प्रश्नों को पूछ रहा है। समझ आ रहा है? यहीं पे छोटे वाले को चेक करो, वहाँ से एक तरीका निकालो और दूसरे वाले से वेरीफाई कर लो उसको। व्यंजन का प्लेस होना चाहिए तो एफ व्यंजन है, इसका प्लेस है। ओ स्वर है पंद्रह का विपरीत बारह, आर व्यंजन है प्लेस वैल्यू, ई स्वर पांच का विपरीत बाईस, एन व्यंजन प्लेस वैल्यू है, एस व्यंजन प्लेस वैल्यू है, आई स्वर नौ होता है, नौ का विपरीत अठारह, सी व्यंजन प्लेस वैल्यू है। तो स्वर का अपोजिट और व्यंजन का प्लेस वैल्यू। फटाफट कैरेमल को आप जमा दीजिए। सी क्या है? व्यंजन, सी व्यंजन है मतलब प्लेस वैल्यू तीन। आई क्या है? स्वर, एक का अपोजिट छब्बीस। आर क्या है? व्यंजन मतलब प्लेस वैल्यू अठारह। ए क्या है? स्वर, स्वर मतलब एक का अपोजिट छब्बीस। एम क्या है? व्यंजन मतलब प्लेस वैल्यू तेरह। ई क्या है? स्वर, पांच का अपोजिट क्या हो जाएगा? बाईस। एल क्या है? व्यंजन, एल का क्या होता है? बारह, प्लेस वैल्यू। देख लीजिए बत्तीस इकसठ, तो बत्तीस इकसठ बयासी इकसठ, बत्तीस दो बारह, ऑप्शन ए मैच हो रहा है। ऐसे ये अप्रोच फॉलो करेंगे तब जाके प्रश्न बनेंगे। इसीलिए बोल रहा हूं कि मैं प्लेस वैल्यू और विपरीत वैल्यू तो रटा होना चाहिए। मैं तो जब इस लेक्चर को पढ़ाता हूं क्लास में, तो इससे पहले मैं जो दूसरे चैप्टर्स चलाता हूं तब से मैं अंग्रेजी वर्णमाला देते रहता हूं कि याद करके आओ, याद कर, याद करके आओ, क्योंकि अंग्रेजी वर्णमाला याद हो जाएगा।
और अंग्रेजी वर्णमाला के साथ मतलब प्लेस वैल्यू और अपोजिट वैल्यू, ये कहीं ना कहीं याद हो जाएगा ना तो फिर ये चैप्टर में कुछ है ही नहीं, क्योंकि आपको एफ को देख के याद करना है किसको, छह को और इक्कीस को। आपको ओ को देख के याद करना है किसको, पंद्रह को और बारह को। आपको आर को देख के याद करना है किसको, अठारह को और नौ को। एक को देख के मतलब ए को देख के याद करना है एक को और छब्बीस को। ऐसे आपका जो चलेगा तरीका, तब प्रश्न बनते हैं। अगला प्रश्न देखिए, एक और लेता हूं मैं। देखिए अगला प्रश्न क्या है, प्रिंटर को कोड किया है वो इस प्रकार से, लॉजिक को कोड किया है इस प्रकार से, तो टर्माइट को बोल रहा है क्या कोड करेगा, प्रिंटर को कोड किया है। चलिए लॉजिक वाले में लॉजिक ढूंढते हैं, क्योंकि लॉजिक वाला थोड़ा सा छोटा, थोड़ा सा छोटा वर्ड है। तो लॉजिक का क्या लिखा है देखो, पंद्रह पंद्रह बीस बानवे चार, पंद्रह पंद्रह बीस बानवे चार। अब देखो लॉजिक वाले में एल को देखे तो क्या याद आना चाहिए, एल को देखे तो याद आना चाहिए बारह, प्लेस वैल्यू। एल को देखे तो प्लेस वैल्यू को याद करो, बारह है क्या, नहीं है। अपोजिट पंद्रह है क्या, है, तो ये दे दो एल को, लिख दो ओ अपोजिट। ओ को देखे तो याद आना चाहिए आपको पंद्रह, पंद्रह है क्या, प्लेस वैल्यू नहीं है। विपरीत वैल्यू देख लो, ओ को देखे तो पंद्रह है क्या, है, बिल्कुल है, ये देखो। एल को देखे तो आपको याद आना चाहिए बारह, बारह तो है ही नहीं, तो याद आना चाहिए पंद्रह, पंद्रह है क्या, है, तो लिख दिया एल का अपोजिट दिया है। ओ को देखे तो याद आना चाहिए पंद्रह, प्लेस वैल्यू है क्या, है, तो फिर प्लेस लिख दो यहां पे। जी को देखे तो जी को देख के याद आना चाहिए क्या, प्लेस वैल्यू सात है क्या, नहीं है, तो बीस याद करो, है क्या, है, लिख दो अपोजिट। आई को देखे तो याद आना चाहिए पहले तो नौ है क्या, देख लो, है, तो लिख दो प्लेस वैल्यू। सी को देखे तो याद आना चाहिए तीन है क्या, नहीं, तो विपरीत याद आना चाहिए चौबीस है क्या, है, ये देखो अपोजिट। ये तो बहुत आसान बन रहा है, opposite place opposite place opposite, ऐसा कुछ लॉजिक लग रहा है कि पहले वाले का अपोजिट, दूसरे वाले का प्लेस, तीसरे वाले का अपोजिट, चौथे वाले का प्लेस, पांचवे वाले का अपोजिट। देख सकते हैं opposite place opposite place opposite. तो जैसे ही आपने एल को देखा तो एल को देख के याद करो किसको, बारह को, प्लेस वैल्यू को पहले, बारह है नहीं है तो पंद्रह है क्या, है, लिख दिया अपोजिट। ओ को देखे तो याद करो प्लेस वैल्यू पंद्रह है क्या, है, तो लिख दिया, आगे मत बढ़ो। जी को देखे तो याद करो सात है क्या, नहीं है, अपोजिट बीस है क्या, लिख दिया। आई को देखे तो याद करो किसको, नौ को, है क्या, है, तो लिख दो। सी को देखो याद करो तीन को है क्या, तीन प्लेस वैल्यू नहीं है तो अपोजिट चौबीस है क्या, है, लिख दिया।
अब चेक कर लो, प्रिंटर में यहीं पे चेक कर लो, पी का अपोजिट, तो पी का प्लेस वैल्यू क्या है? 16, अपोजिट 11, ये रहा अपोजिट, बिल्कुल ठीक। अब आर का प्लेस वैल्यू ये रहा 18, बिल्कुल ठीक। आई का अपोजिट, तो आई का 9 होता है, 9 का अपोजिट 18, बिल्कुल है। एन का प्लेस वैल्यू 14, बिल्कुल है। टी का अपोजिट, टी का 20 होता है, 20 का अपोजिट 7, बिल्कुल है। ई का प्लेस वैल्यू, ई का प्लेस वैल्यू 5, बिल्कुल है। आर का अपोजिट, तो आर का 18, 18 का अपोजिट 9, बिल्कुल है। देख सकते हैं opposite place, opposite place, opposite place, opposite, बिल्कुल चल रहा है। जो लॉजिक में लॉजिक मिला है वही लॉजिक किसमें है? प्रिंटर में है। किसी एक को ही ढूंढना, उसको बस वेरीफाई करना, वेरीफाई नहीं हुआ तो कुछ और ही सोचेंगे अपन। तो छोटे वाले को इसीलिए उठा रहा हूं मैं, लॉजिक वाले को इसीलिए उठाया ताकि केवल मेरे को वेरीफाई करना है। तो लॉजिक वाले में वेरीफाई किया तो opposite place, opposite place, opposite मिला। इसी को प्रिंटर में लगा के देखा तो P का अपोजिट होना चाहिए, तो P का होता है 16, 16 का अपोजिट 11, R का होता है प्लेस 18, I का 9 का अपोजिट 18, N का प्लेस होता है 14, T का 7, अपोजिट 7 होगा क्योंकि प्लेस तो 20 होता है, है। E का प्लेस 5, R का प्लेस 18, 18 का अपोजिट क्या हो गया? 9। लगा दीजिए टर्माइट में, ये देखिए T E R M I T E, T का अपोजिट लेना है, अपोजिट कितना होगा? 7, क्योंकि 20 का अपोजिट 7। ई का प्लेस वैल्यू, ई का प्लेस वैल्यू कितना? 5। आर का अपोजिट, आर का 18 होता है, 18 का अपोजिट 9। एम का प्लेस वैल्यू, एम का प्लेस वैल्यू 13। आई का अपोजिट, तो आई का 9, 9 का अपोजिट कितना? 18। टी का प्लेस वैल्यू, टी का प्लेस वैल्यू कितना? 20। ई का अपोजिट, ई का होता है 5, इसका अपोजिट कितना? 22। ये देखो अपोजिट, उसके बाद प्लेस, अपोजिट, फिर प्लेस, अपोजिट, फिर प्लेस, फिर अपोजिट। चेक कर लो, seven five nine one three one eight two zero double two, option A में करेक्ट हो जाएगा। ये अप्रोच होगा तब जाके इस चैप्टर के क्वेश्चंस आप लगा पाएंगे। अगर ये अप्रोच आपका है तब, समझ पा रहे हैं, अप्रोच ये होना चाहिए, तब आप इस चैप्टर के प्रश्नों को लगा पाएंगे, वरना इस चैप्टर में दिक्कत होती है। सोचो, ये आप अगर इक्वल इक्वल बांटने बैठ गए तो बहुत दिक्कत है भाई। फिर आप अगर इक्वल इक्वल बांटने बैठेंगे तो 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, कैसे बांटोगे यार? 5 अक्षर में 9 अंक कैसे बांटोगे आप? तो इक्वल इक्वल बांटने वाला चक्कर आपको करना ही नहीं है। अगला प्रश्न देखेंगे तो क्या लिखा हुआ है देखिए, एक कूट भाषा में नॉस्टैल्जिया को 81 के रूप में कोडित किया जाता है, तो फ्रिक्शन को किस प्रकार कोडित किया जाएगा? नॉस्टैल्जिया को इक्यासी के रूप में कोडित किया जाता है, इक्यासी, 81, तो नॉस्टैल्जिया को इक्यासी लिखा है, 81, तो फ्रिक्शन को किस प्रकार से कोडित किया जाएगा? अब नॉस्टैल्जिया को इक्यासी लिखा है, अब एक बात समझो, दो अंकों का अगर कोई कोड है तो सबसे पहले तो चेक करना वो पूर्ण वर्ग है क्या, परफेक्ट स्क्वायर है क्या। अगर परफेक्ट स्क्वायर है तो 90% जो मैं बता रहा हूं वही होने वाला है। तो पहले दो अंकों का अगर कोई कोड है तो चेक करना वो परफेक्ट स्क्वायर है क्या, तो 81 परफेक्ट स्क्वायर है क्या, तो 81 बिल्कुल परफेक्ट स्क्वायर है। तो 81 परफेक्ट स्क्वायर कैसे है, तो आप देख सकते हैं 81 परफेक्ट स्क्वायर कैसे है, तो 9 का स्क्वायर होता है 81। मतलब परफेक्ट स्क्वायर किसको बोलोगे आप? अगर किसी नंबर को किसी नेचुरल नंबर का, किसी प्राकृत संख्या का वर्ग अगर आप लिख पाओ, किसी प्राकृत संख्या के वर्ग के रूप में आप लिख पाओ, किसी भी संख्या को किसी प्राकृत संख्या के वर्ग के रूप में आप लिख पा रहे हो, मतलब वो नंबर क्या है, परफेक्ट स्क्वायर है। जैसे बात करूं मैं एक, चार, नौ, सोलह, पच्चीस, छत्तीस, उनचास, चौसठ, इक्यासी, सौ, ये सब क्या है, परफेक्ट स्क्वायर। 121, 144, 169, ये सब परफेक्ट स्क्वायर है, क्योंकि आप इनको किसी प्राकृत संख्या के स्क्वायर के रूप में लिख सकते हैं। एक का स्क्वायर है, दो का स्क्वायर है, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, पांच का स्क्वायर, छह का स्क्वायर, ये दस का स्क्वायर है। तो इनको परफेक्ट स्क्वायर बोलते हैं, पूर्ण वर्ग। तो दो अंकों का कोई कोड है और वो कोड अगर परफेक्ट स्क्वायर है, पूर्ण वर्ग है, तो दिमाग कैसे लगाना आप, इक्यासी नौ का वर्ग है, तुरंत अब चेक करना क्या अक्षरों की संख्या नौ है, तो आपको दिखाई दे रहा है अक्षरों की संख्या क्या है, नौ। अक्षरों की संख्या नौ है तो ये क्या है, नौ का वर्ग इक्यासी। तो यहां पे फ्रिक्शन में अक्षरों की संख्या क्या है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, आठ का वर्ग आंसर क्या हो जाएगा आपका, चौसठ हो जाएगा। तो आठ का वर्ग आंसर हो जाएगा चौसठ। हमेशा ध्यान देना, दो अक्षर मतलब दो अंकों का कोई कोड अगर है, दो अंकों का कोई कोड है, दो अंकों का कोड होना कंपलसरी है, या तीन अंकों का भी कोई कोड दिखाई दिया। तीन अंकों में कोड में दिक्कत क्या है कि तीन अंकों का परफेक्ट स्क्वायर अगर है जैसे एक सौ उनहत्तर, तो जनरली चांसेस कम बनता है, क्योंकि किसी भी शब्द में तेरह तेरह अक्षर बहुत कम उम्मीद है कि होंगे। बारह अक्षर, तेरह अक्षर, चौदह अक्षर, इतना बड़ा कोई शब्द जनरली देता भी नहीं है। तो आप देखेंगे तो यही ऑलरेडी बड़ा है, यही नॉस्टैल्जिया जो है ये ऑलरेडी बड़ा शब्द है जिसमें नौ अक्षर है। तो नौ का वर्ग इक्यासी है, तो यहां फ्रिक्शन में कितने अक्षर हैं, आठ, तो आठ का वर्ग कितना हो जाएगा, चौसठ।
तो ये अप्रोच होता है, बहुत सारे प्रश्न हैं। ये जो प्रश्न है, समय बिल्कुल नहीं लगेगा। आप देख पा रहे हो, छोटे वाले को मैंने चेक किया कि डी को देखा तो चार याद आया और तेईस चार है तो लिख दिया, ओ को देखा तो पंद्रह और बारह याद आया, बारह है तो लिख दिया, आर को देखा तो अट्ठारह और नौ याद आया, अट्ठारह है तो लिख दिया, एम को देखा तो तेरह और चौदह याद आया, तेरह है तो लिख दिया। अब इसको वेरीफाई कर लो, खत्म काम। तीस चालीस सेकंड के अंदर काम खत्म हो जाता है। देख सकते हैं तीस चालीस सेकंड के अंदर काम खत्म। एल को देखा तो पंद्रह और बारह याद आया, पंद्रह है तो लिख दिया। ओ को देखा तो पंद्रह और बारह याद आया, पंद्रह है तो लिख दिया। जी को देखा तो याद आया सात और बीस, बीस है तो लिख दिया। आई को देखा तो याद आया नौ और अट्ठारह, नौ है तो लिख दिया। सी को देखा तो याद आया तीन और चौबीस, चौबीस है तो लिख दिया। प्लेस वैल्यू को याद करो, है तो ठीक, नहीं है तो विपरीत वैल्यू को। दोनों नहीं है तो कुछ और दिखेगा आपको, लेकिन मेन ये प्लेस वैल्यू और विपरीत वैल्यू है। समय बिल्कुल नहीं लगेगा एग्जाम में, आसानी से चीजों को डील कर पाओगे। तो क्वेश्चंस बहुत सारे हैं, समय थोड़ा सा मेरे पास आज कम था, मेरे को ये सारे प्रश्न आपको बताने थे, तो भाग दो इसी का आएगा, इसी वीडियो के जस्ट आगे ये सारे प्रश्न कराऊंगा, देख सकते हैं, या आप लोग ट्राई भी कर सकते हो। बहुत सारे अप्रोच बताने थे मेरे को, ये देखिए बहुत सारे प्रश्न थे, बहुत सारे अप्रोच निकल के आते, और ये बहुत टफ चैप्टर माना जाता है और बच्चों को लगता है कि एग्जाम में ही प्रश्न आएगा देख लेंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं है भाई, एग्जाम में प्रश्न आया देख लेंगे, ऐसा करके जाओगे तो ये चैप्टर नहीं बनने वाला। अप्रोच सीखो, क्या अप्रोच होना चाहिए प्रश्न को स्टार्ट करने का। तो इसी का भाग दो आपको मिलेगा अगले बार। आज समय मेरे पास थोड़ा सा कम था, मेरे को क्लासेस में जाना है और ये वीडियो रिकॉर्ड करना था, तो समय मेरे पास कम था, तो मैं इसी के जस्ट आगे आपको अगला वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा। आज की वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।